नमस्कार दोस्तों, आपने अपना 8 Ball Pool का अकाउंट ओपन किया और पता चला कि वो बैन हो चुका है। आप टेंशन में आ जाते हैं क्योंकि आपके पास कुछ और भी अकाउंट्स हैं। आप फटाफट दूसरा अकाउंट भी चेक करने के लिए खोलते हैं, वो भी बैन, फिर तीसरा, फिर चौथा, फिर पांचवा, सब बैन। दोस्तों, यहाँ पर आपका पहला अकाउंट तो कंपनी ने ही बैन किया, लेकिन आपके जो बाकी अकाउंट बैन हुए वो सब आपकी गलती की वजह से ही बैन हुए। ऐसा क्यों हुआ, कैसे हुआ, आज की वीडियो में सब कुछ बताने वाला हूँ, तो बने रहिए वीडियो में लास्ट तक और बचा लीजिए अपने बचे हुए 8 Ball Pool के अकाउंट्स। और ध्यान रहे, आज की वीडियो का लिंक कॉपी करके अपने यार दोस्तों और मिलने जुलने वालों सबके पास व्हाट्सएप, इंस्टाग्राम, फेसबुक, मैसेंजर या जैसे भी आप शेयर कर पाएँ कर दीजिए, जिससे कि बाकी दोस्तों के अकाउंट बैन होने से बच सकें। दोस्तों, इस वीडियो के बैकग्राउंड में एक बैंड अकाउंट आप देखेंगे, उसकी डिटेल्स देखेंगे कि कैसे आप अपना अकाउंट हैक यूज़ करके बैन करा लेते हैं और अपनी बरसों की मेहनत को मिट्टी में मिला देते हैं। जब आप कोई हैक यूज़ करते हैं, कोई आपको रिपोर्ट कर देता है या फिर आप कॉइन्स ट्रांसफ़र करते हैं, वीपीएन यूज़ करते हैं या आपका अकाउंट यहाँ वहाँ ट्रैवल करता है, मतलब आप अपना अकाउंट किसी सेलर को या अपने किसी दोस्त को प्ले करने के लिए देते हैं, तो इन सारी वजहों से आपका अकाउंट कंपनी की नज़रों में आ जाता है, वो आपका अकाउंट फ्लैश्ड कर देते हैं। उसके बाद कंपनी देखती है कि इस अकाउंट की बेसिक ओरिजिन क्या है, मतलब ये अकाउंट मेनली किस कंट्री में किस डिवाइस पर प्ले किया जाता है। उसके बाद कंपनी आपकी डिवाइस मतलब मोबाइल, आईपैड या कंप्यूटर, लैपटॉप वगैरह का आईपी एड्रेस नोट कर लेती है। इसके अलावा जो जीमेल आईडी उस मोबाइल के जीमेल प्ले स्टोर पर होती है या फेसबुक आईडी जो उस मोबाइल पर आप यूज़ कर रहे होते हैं, वो सब ब्लैक लिस्ट में आ जाते हैं। मतलब अब आपके मोबाइल का पूरा का पूरा हाल कंपनी को पता चल जाता है और आप कौन-कौन से ऐप यूज़ कर रहे हैं ये सब कंपनी जान जाती है। अब अगर आपके मोबाइल पर कोई हैकिंग ऐप पड़ा हुआ है तो समझ लो आपको आज नहीं तो कल बैन होना ही होना है। और जब बैन की आंधी चलती है तो आप अपने उस मोबाइल पर जो भी आईडी लॉगिन करेंगे वो बैन हो जाएगी। एक के बाद एक आप आईडी लॉगिन करते चले जाएंगे चेक करने के लिए और वो सब की सब बैन होती चली जाएंगी। मोबाइल या डिवाइस को मार्क करने वाली बात आपको मजाक लग सकती है, तो मैं आपको बताना चाहता हूं कि आप खुद अपने मोबाइल में देख सकते हैं कि आप अपने क्रोम प्रोफाइल या जीमेल में चेक कर लें कि आपके मोबाइल का मॉडल और मॉडल नंबर क्या है। ऐसे ही आप फेसबुक ऐप और दूसरे ऐप्स में भी चेक कर सकते हैं। जब इन सबको पता चल सकता है तो मिनी क्लिप को भी पता रहता है कि आपके मोबाइल में क्या चल रहा है। खैर, ये बात तो पूरी हो गई। कभी आप मिनी क्लिप्स के रूल पढ़कर देख लेना, वहाँ पर साफ-साफ लिखा है कि थर्ड पार्टी ऐप्स का इस्तेमाल 8 Ball Pool में पूरी तरह से प्रतिबंधित है। ये थर्ड पार्टी ऐप्स क्या होते हैं, इसके बारे में आप सारी जानकारी इंटरनेट से पता कर सकते हैं। 8 Ball Pool में जितने भी हैक मौजूद हैं, चाहे वो गाइडलाइन टूल हो, एमिंग टूल हो या कॉइन्स गिफ्ट देने वाला ऐप हो, ये सभी थर्ड पार्टी ऐप हैं। वीपीएन भी एक तरह से थर्ड पार्टी ऐप की तरह काम करता है। गेम खेलने के साथ साथ आपको इन ऐप्स को भी ऑन रखना पड़ता है। तो ध्यान रहे, बैन से अगर बचना है तो मोबाइल में कभी भी इन ऐप्स को इंस्टॉल मत करना। अब बात करते हैं बड़े-बड़े अकाउंट्स के बारे में, जो वर्ल्ड, कंट्री या क्लब्स को टॉप करने वाले लोग होते हैं, उनके अकाउंट्स हमेशा ऑन रहते हैं और अधिकतर केसेज में ऐसे अकाउंट कई लोग मिलकर बारी-बारी से खेलते हैं। इन लोगों की आपसी अंडरस्टैंडिंग होती है। जब एक थक जाता है तो कहीं और बैठा दूसरा बंदा उस अकाउंट को ओपन करके खेलना शुरू कर देता है। इस तरह से ये लोग वर्ल्ड वगैरह टॉप करते हैं। अब मान लो मेरा मोबाइल फेयर है, मगर मैंने जिस प्लेयर को अपना अकाउंट कंट्री या वर्ल्ड टॉप खेलने के लिए दिया, उसके मोबाइल में हैक इंस्टॉल है। अब भले ही वो मेरे अकाउंट में हैक लगाकर नहीं खेल रहा है, मगर क्योंकि उसका मोबाइल मिनी क्लिप ने मार्क कर रखा है, तो उसके मोबाइल पर लॉगिन होते ही मेरा अकाउंट भी मार्क हो गया और ये भी बैन होगा। तो इस तरह से बड़ी-बड़ी रैंक वाले अकाउंट्स भी बैन हो जाते हैं। ठीक ऐसा ही तब होता है जब आप अपना अकाउंट किसी सेलर को देते हैं। ज़रूरी नहीं कि हर सेलर की डिवाइस बिल्कुल फेयर हो। इस तरह से उसके मोबाइल या कंप्यूटर पर आपका अकाउंट लॉगिन होते ही आपका अकाउंट भी खतरे में आ जाता है। 24 सितंबर के आसपास रिपोर्ट बटन लॉन्च हुआ था और 26 अक्टूबर को लोगों के अकाउंट्स बैन हुए। मतलब एक महीना लग गया मिनी क्लिप को रिपोर्ट्स चेक करने में। 26 अक्टूबर को जितने भी अकाउंट्स बैन हुए उनमें से बहुत से लोग बोल रहे थे कि उनका अकाउंट फेयर था। अब ये जो आज मैंने इस वीडियो में आपको रीजंस बताए हैं, उनके बेसिस पर आप चेक कर लीजिए कि क्या वाकई में आपका अकाउंट फेयर था या आप अभी तक किसी गलतफहमी में जी रहे हैं। अगर वाकई में आपका अकाउंट फेयर था तो मुझे आपके लिए बहुत अफसोस है। यहाँ पर बस यही कहना चाहूँगा कि समझ लीजिए कि सही और गलत के लिए जब भी लड़ाई होती है तो बुरे लोगों के साथ-साथ बहुत सारे बेकसूर भी मारे जाते हैं, बहुत सारे सिपाही और सैनिक भी शहीद हो जाते हैं जंग में। आज की वीडियो अगर आपको पसंद आए तो लाइक, सब्सक्राइब वगैरह कर दीजिए, वरना कोई बात नहीं, मेरा फ़र्ज़ था सही बात बताना, वो मैंने बता दी। मैं दुआ करता हूँ कि accountban की नेक्स्ट वेव में मेरा और आपका अकाउंट सेफ रहे।
मैं जल्दी ही कोशिश करूँगा कि एक और वीडियो में आपको कुछ और प्रिकॉशंस बता सकूँ जिससे कि आप अपने अकाउंट को सेफ रख सकते हैं और बैन होने से बचा सकते हैं। वो वीडियो जल्दी ही आपको चैनल पर देखने को मिल जाएगी। मिलते हैं बहुत जल्दी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।